Hey guys, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, जैसे कि फेस्टिवल सीज़न चल रहा है, एक के बाद एक फेस्टिवल आ रहा है और अब आने वाला है करवा चौथ। करवा चौथ हो या होली अष्टमी या दिवाली, तो फ्रेंड्स हमारे यहाँ पर खीर हलवा ये सब तो बनाया ही जाता है। तो इसमें बनाने में बहुत टाइम लगता है। जैसे कि हम रबड़ी खीर बनाते हैं, उसमें दूध को घंटों पकाना पड़ता है, बहुत टाइम लगता है। तो आज मैं आपको बताऊंगी रबड़ी खीर की रेसिपी जो बहुत ही कम समय में बनकर तैयार होगी और आप मिनटों में इसे बनाकर रेडी कर लेंगे। और जो भी इस खीर को खाएगा वो बिल्कुल भी ये नहीं पहचान पाएगा कि आपने ये खीर जो है मिनटों में बनाई है। तो फ्रेंड्स, इसका टेक्सचर देखिए, एकदम क्रीमीनेस इसका देखिए, आपको पता ही नहीं लग पा रहा होगा कि ये खीर हमारी जो है मिनटों में बनकर रेडी हुई है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि करवा चौथ पर हमारा जो है फास्ट होता है, हम चाहते हैं कि बहुत ही कम समय में हम रेसिपी बनाकर रेडी करें। तो चलिए बनाना हम रोज़ स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये लिए है मैंने हाफ कटोरी चावल। चावल को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, मैंने इसको भिगोया भी नहीं है ज़्यादा देर। तो अब मैं इन चावलों को कुकर में डाल दूँगी और ऊपर से मैं डाल रही हूँ इसमें एक लीटर दूध और बस इसकी लेड लगाकर हम कवर करके कुकर को
एक सीटी आने तक
इसको पकाएंगे। और एक सीटी आ जाए हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम पे हम 10 से 15 मिनट के लिए पकाएंगे। उसके बाद 10 मिनट 15 मिनट के बाद हम गैस ऑफ कर देंगे और इसका प्रेशर निकाल कर चेक करेंगे। तो ये देखिए खीर हमारी लगभग बन गई है। तो थोड़ी सी खीर मैं एक कटोरी में निकाल रही हूँ और अब ऐड कर रही हूँ इसमें चीनी लगभग हाफ कटोरी यानी पाँच से छः चम्मच। मीठा या कम ज़्यादा आप अपनी चॉइस से कर सकते हो। तो इसको थोड़ा हम चला लेंगे और जो खीर हम मैंने बाउल में निकाली है उसको थोड़ा सा मैं ठंडा होने के बाद मिक्सी में चला लिया है। ये देखिए मैंने उसका पेस्ट बना लिया है। इससे जो है हमारी, इससे क्या होगा फ्रेंड्स कि हमारी जो खीर है एकदम क्रीमी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। और ये देखिए ये डाल रही हूँ मैं केसर वाला दूध, जो मैंने गर्म दूध में थोड़ी सी केसर को भिगो दिया था, वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। बिना केसर के भी हमारा खीर का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब हम जब तक हमारी खीर थोड़ी कुक हो रही है तब तक हम जो है ड्राई फ्रूट्स रोस्ट कर लेंगे। एक पैन में थोड़ा घी डालकर और थोड़ी सी काजू बादाम जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हो। और मैंने इसमें काजू बादाम थोड़े पिस्ता और किशमिश ली है।
और हाफ़ जो है मैं इसमें खीर में डाल दूँगी और थोड़े से मैं बचा लूँगी गार्निश के लिए। तो ये देखिए खीर हमारी रेडी है, मैंने एक बाउल में निकाल ली है और ऊपर से गार्निश कर रही हूँ मैं बचे हुए ड्राई फ्रूट्स। तो ये देखिए मैंने काजू, बादाम, किशमिश और पिस्ता इस पे ऊपर से गार्निश कर दी है। तो बन गई है ना हमारी मिनटों में खीर। और आपको देखकर लग नहीं रहा होगा कि ये हमने इतने कम समय में बनाकर रेडी की है। इसका कलर देखिए और ऐसा लग रहा है जैसे हमने इसे घंटों पकाकर खीर को रेडी किया है। तो फ्रेंड्स, इस करवा चौथ या होली अष्टमी या दिवाली पर आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरह की फेस्टिवल वीडियो मैंने और भी अपलोड की है तो आप मेरे चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.